मंगलौर में डग्गामार वाहन सरकार को लाखों का चूना लगा रहे हैं, लेकिन परिवहन विभाग के अधिकारी मौन नजर आ रहे हैं। दरअसल उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड में राज्यों की सीमाएं पार कर सैकड़ों वाहन यहां पहुंच रहे हैं, जिनके पास टैक्स, फिटनेस और इंश्योरेंस ही उपलब्ध नहीं है। ऐसे में ये डग्गामार वाहनों से लोग अपनी जान जोखिम में डालकर सफर कर रहे हैं। आपको बता दें कि मुजफ्फरनगर से रुड़की रोड पर परिवहन विभाग के कार्यालय के सामने रोजाना सैकड़ों डग्गामार वाहन गुजरते हैं, लेकिन फिर भी संबंधित विभाग चुप नजर आ रहा है। इतना ही नहीं, इसी रोड पर बड़ी संख्या में चल रही मैजिक भी अधिक संख्या में सवारियों ढो रही है। माना जा रहा है कि ये वाहन सरकार को लाखों रुपए राजस्व का क्षति पहुंचा रहे हैं। सड़क पर बने अवैध स्टैंड भी दुर्घटना का कारण बन रहे हैं। डग्गामार वाहन ही नहीं बल्कि रोडवेज की बसें भी सड़क पर खड़ी रहती है। सड़क पर खड़े ये वाहन सड़क पर चलने वाले यातायात के लिए बाधा बनते हैं, साथ ही दुर्घटनाओं का कारण भी बनते हैं। मंगलौर से राहुल सैनी की रिपोर्ट।
ये इस इनका समय समय पर हम अभियान चलाकर कार्रवाई करते हैं। लास्ट मंथ भी हमने दो तीन बसों को भी बंद किया था, परमिट वगैरह चेक किए थे, लेकिन उनके पास ऑल इंडिया परमिट ना होकर उनके पास स्पेशल परमिट होता है जिस पे वो पर डे का टैक्स या दो तीन दिन का टैक्स जैसे भी हो वो कटवा के ही चलती है। लेकिन यदि आप कह रहे हैं तो हम आने वाले समय में उनकी चेकिंग का कोई अभियान चलाएंगे और फिर उस पर चेकिंग की कार्रवाई करके उस पर प्रवर्तन।